Hello friends, welcome to catch twenty two Rasoi. तो आज हम बनाएंगे सिर्फ कुछ ही इंग्रेडिएंट से सूजी के गुलाब जामुन। और ये देखिए ये कितने सॉफ्ट बने हैं। ना ही हमने इसमें कोई मावा का यूज़ किया है और ना ही कोई मिल्क पाउडर का यूज़, फिर भी ये कितने सॉफ्ट बने हैं
ये तो आप देख ही सकते हैं।
तो चलिए बनाते हैं ये सिंपल से सूजी के गुलाब जामुन। गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाशनी बनानी पड़ेगी। तो चलिए सबसे पहले हम चाशनी बना लेते हैं। मैंने यहाँ पे पैन को हाई फ्लेम पर चढ़ा दिया है और अब इसमें मैं चाशनी बनाने के लिए दो कप शक्कर ले रही हूँ और दो कप शक्कर के हिसाब से हम इसमें तीन कप पानी डालेंगे। यहाँ हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ हल्का चिपचिपा होना तब तक हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पे हम सारी प्रोसेस जो है वो हाई फ्लेम पे करेंगे, ठीक है। तो मैंने गैस को हाई फ्लेम पे रख दिया है और अब हमें इसे तब तक चलाते रहना है जब तक चीनी जो है वो पानी में अच्छे से पिघल ना जाए। और इसके बीच में तो यहाँ मैंने तीन इलायची डाल दी है और थोड़े से केसर के धागे भी डाल दिए हैं। केसर डालना ऑप्शनल है। अब सबको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और जब तक चीनी ना पिघले इस पानी में तब तक हम इसे अच्छे से पकाते रहेंगे, यानी कि कुक करते रहेंगे। और थोड़ी देर के बाद आप ये देखिए ये चीनी जो है वो पानी में अच्छे से पिघल चुकी है, ठीक है। तो इसे अब हम मिक्स करते जाएंगे और इसे करीबन जब तक ये हल्का सा चिपचिपा पानी नहीं हो जाता तब तक हमें इसे कुक करना है।
और ये देखिए हमने स्पैचुला की मदद से अच्छे से एक बार चेक कर लिया है।
तो ये देखिए ये थोड़ा सा अभी चिपचिपा लग रहा है पर अभी उतना चिपचिपा नहीं हुआ है। तो हमें इसे हाई फ्लेम पे और अच्छे से दो तीन मिनट के लिए हम पकाते रहेंगे। और थोड़ी देर के बाद आप ये देखिए ये पानी जो है वो अच्छे से घट बन चुका है, मतलब अच्छा वाला वो चिपचिपा सा पानी बन चुका है। तो बस इसे हम एक दो मिनट और चलाएंगे और इसी के साथ में हम यहाँ पे हम आधा नींबू का रस डालेंगे। यहाँ पे हम आधी चम्मच जितना रोज वाटर डालेंगे। रोज वाटर टोटली ऑप्शनल है, ये बस एक अच्छी सी स्मेल, अच्छी सी खुशबू के लिए होता है। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप ये स्किप भी कर सकते हो। और अब देखिए मैं ये टेस्ट कर रही हूँ तो ये देखिए हल्का सा चिपचिपा हो चुका है, मतलब हमारी चाशनी रेडी है।
ये देखिए।
तो अब हम इसे साइड में रखते हैं और आगे अब गुलाब जामुन बनाते हैं। तो सूजी के गुलाब जामुन बनाने के लिए एक नॉर्मल रेगुलर चम्मच भर के घी लिया है, एक कप भर के सूजी, बारीक सूजी ली है और उसके सामने डेढ़ कप भर के मैंने यहाँ पे मिल्क लिया हुआ है।
मैंने यहाँ पर
तो बस अब हम पैन चढ़ा लेते हैं गैस पे मीडियम फ्लेम पे। उस पर ये एक चम्मच मैंने यहाँ पे घी डाल दिया है।
और जब ये घी थोड़ा सा पिघल जाए तब हमने जो डेढ़ कप दूध लिया था ना, वो दूध हम इस पैन में डाल देंगे
और उसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और उसमें एक उबाल आने तक मीडियम फ्लेम पे रखेंगे।
तो ये देखिए इसमें एक उबाल अच्छे से आ चुका है, ठीक है।
तो एक दो मिनट हम इसे और अच्छे से पका लेंगे।
तो ये ये देखिए ये दूध अच्छे से पक चुका है, ठीक है। तो अब हम इसमें धीरे धीरे करके सूजी डालते जाएंगे। मैंने यहाँ पे बारीक सूजी का यूज किया है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप इसे ग्राइंडर में या मिक्सी जार में एक बार अच्छे से चला लीजिए और उसे फाइन बना लीजिए और बाद में आप यूज करें, ठीक है। तो ये देखिए ये मैंने सूजी डाल दी है और अब इसे हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। इसे लम्प्स फ्री बनाएंगे, मतलब एक भी गुठलियाँ इसमें नहीं रहनी चाहिए। तो बस इसे अब मिक्स करते जाएंगे। तब तक इसे हम मिक्स करेंगे जब तक ये अच्छा सा डो जैसा बाइंडिंग नहीं बन जाता। तो तब तक हम इसे मीडियम फ्लेम पर मिक्स ही करते जाएंगे और सीरा जैसे हम पकाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसे हम पकाते जाएंगे। और ये देखिए ये धीरे धीरे अब घट होना स्टार्ट हो चुका है। तो इसी स्टेज पे हम ना गैस थोड़ा सा लो फ्लेम पे कर लेंगे और इसे हम चलाते रहेंगे ताकि नीचे से भी जले नहीं। तो ये देखिए ये सॉफ्ट बनना स्टार्ट हो चुका है। सूजी का गुलाब जामुन बनाने में ना थोड़ा सा डेलिकेट होता है, तो थोड़ा सा आपको ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ पे आपको सॉफ्ट डो मलना है, मतलब कि इस डो में ना गुठलियां नहीं रहनी चाहिए, अदरवाइज जब आप गुलाब जामुन बनाओगे ना तो वो फट जाएगा। और अगर आपने ज्यादा टाइट डो कर लिया तो जब गुलाब जामुन बनाओगे तो वो अंदर से सॉफ्ट नहीं बनेगा। तो ये सब बातों का आपको ध्यान रखना है। तो मैं आगे आपको टिप्स देती जाऊंगी, तो आप पूरा वीडियो स्किप किए बिना देखिएगा। तो ये देखिए ये अच्छे से हमारा जो डो का बाइंडिंग है, मतलब सूजी के गुलाब जामुन के लिए, वो अच्छे से बन चुका है। और अब इसे हम ना एक तास में ट्रांसफर कर लेंगे और इसे हमें ठंडा नहीं करना है,
हमें ना इसे हल्का सा गर्म ही रखना है।
और देखिए ये गर्म है ना, तो मैं ये स्पैचुला की मदद से एक दो मिनट इसे ऐसे ही अच्छे से चलाती रहूंगी ताकि डो जो है वो एकदम स्मूथ बने, इसमें एक भी गुठलियां ना रहे। यहाँ पे हमें एकदम स्मूथ डो चाहिए। एक दो मिनट और अच्छे से मलना है और अब इसे हम ना थोड़ी देर के लिए ठंडा होने रख देंगे। ठंडा यानी कि गुनगुना, हमें कंप्लीट ठंडा नहीं करना है यहाँ पे डो। तो ये है हमारी टिप्स नंबर वन। तो ये थोड़ी देर के बाद ये देखो हल्का गर्म है, तो ये देखो मैं कंप्लीटली छू पा रही हूँ। तो बस अब इसे हमें इस डो को ना अच्छे से पाँच से छह मिनट के लिए अच्छे से इसे गूंदेंगे, एकदम स्मूथ डो जैसा बना लेंगे। तब तक हम इसे गूंदते जाएंगे और एक अच्छा सा डो बना लेंगे।
और बीच बीच में अगर आपको ये लगे कि आपकी उंगलियों पे ये डो चिपक रहा है तो आप क्या करें, घी से थोड़ा सा दोनों हाथों को ग्रीस कर ले, घी या ऑयल से, और फिर उसे डो मलना स्टार्ट कर ले। पर आपको पाँच से छह मिनट के लिए अच्छे से इसे गूंदना ही है। तो ये है हमारी टिप्स नंबर टू। ये जो डो है एकदम स्मूथ बनना चाहिए, अदरवाइज आपके जो suji gulab jamun जब आप तलने जाओगे ना तब ये सारा फट जाएगा। और थोड़ी देर के बाद ये देखिए मैंने अच्छे से डो अच्छे से मल के रेडी कर लिया है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये ये देखिए आपको ऐसा डो बनाना है, देखिए। और अब मैं इस हाथों को ग्रीस करके फिर से इसे एक मिनट के लिए अच्छे से मल दूंगी ताकि एकदम सॉफ्ट डो बने, जरा भी रिस्क ना रहे कि हमारे सूजी के गुलाब जामुन फटेंगे। तो बस आप इसी बातों का ध्यान रखते हुए चलना। इसमें हम ना बेकिंग पाउडर भी नहीं डालेंगे। बेकिंग पाउडर डालने से ना ये जब आप तलोगे ना तो गुलाब जामुन थोड़ा थोड़ा सा हल्का हल्का सा उसमें क्रैक आ जाएगा और ये फटना शुरू हो जाएगा। तो हम यहाँ पे बेकिंग पाउडर भी नहीं डालेंगे, बेकिंग सोडा भी नहीं डालेंगे। बस हम क्या करेंगे, जब हल्का ये गुनगुना है ना तभी हम इसमें से आपको जो साइज के गुलाब जामुन पसंद है उस साइज के आप बॉल बना लीजिए और उसी स्टेज पे आप इसे डायरेक्ट ऐसे बॉल बनाते जाइए और इसे तलते जाइए, ठीक है। तो ये सब बातों का आपको ध्यान रखना है ये गुलाब जामुन बनाने में। ये देखिए आपको एकदम क्रैक फ्री यहाँ पे बॉल बनाने हैं। और अगर आपको लग रहा है कि आपके बॉल में क्रैक आ रही है, मतलब अच्छे से वो नहीं बन रहा है, तो आप एक दो मिनट और मलिए डो को तभी, और बाद में आप इसमें ना इसमें से ना गोल गोल जो गुलाब जामुन है वो बना लीजिए, आपका गुलाब जामुन नहीं फटेगा।
तो ये सारे गुलाब जामुन मैंने बनाकर रेडी कर लिए।
और अब ये देखिए मैंने गैस पर मीडियम फ्लेम पे ये जो तेल है वो गरम कर दिया है और उसमें मैं एक बॉल पहले डाल के टेस्ट कर लेती हूँ, ये फट रहा है कि नहीं वो मैं देख लेती हूँ। तो ये गुलाब जामुन जो है वो हमारा नहीं फट रहा है, अच्छे से वो तल तल भी रहा है और आप ये देखिए एक भी क्रैक इसमें नहीं आ रहे। इसे हम क्या करेंगे ना, ज्यादा ऐसे चम्मच की मदद से आप हिलाना मत, वरना ये एकदम सॉफ्ट होता है ना तो इसमें भी क्रैक आ सकती है। तो आप ना चम्मच की मदद से ऐसे ऐसे करके तेल आप उसके ऊपर डालते जाइए और नीचे से तो ये पक ही रहा है। तो बस ऐसे ऐसे आपको करको हल्के हाथों से आपको ये गुलाब जामुन जो सूजी के गुलाब जामुन है वो आपको हल्के हाथों से इसे बनाना है। तो ये देखिए एक अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है। तो बस ये हमारा एक जो गुलाब जामुन अच्छे से बन चुका है, तो इसे हम निकाल लेंगे और बाकी के सारे गुलाब जामुन भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। जब तक ये डार्क गोल्डन नहीं हो जाता तब तक हमें इसे अच्छे से सारे गुलाब जामुन जो है वो ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे हमें गुलाब जामुन हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे ही हमें फ्राई करना है। तो इन सारी छोटी छोटी बातों का आपको सूजी के गुलाब जामुन बनाते टाइम ध्यान रखना पड़ेगा।
तो ये देखिए ये सारे गुलाब जामुन जो है वो अच्छे से तैयार हो चुके हैं। तो बस इसी स्टेज पे हम इसे, ये जो गरम-गरम गुलाब जामुन है ना, उसे हम गरम-गरम चाशनी में ही डालेंगे। यहाँ पे हमें चाशनी को ठंडा नहीं करना है ताकि ये एकदम अच्छे से सॉफ्ट बने। अगर आपने ठंडी चाशनी में डालोगे तो ये सॉफ्ट नहीं बनेंगे, थोड़ा सा अंदर से हार्ड ही रहेगा। तो ये मैंने सारे गुलाब जामुन जो है वो गरम चाशनी में डाल दिए, वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये गरम चाशनी है और सारे गुलाब जामुन लेके मैंने इसमें ट्रांसफर कर लिया। बस इसे हम एक घंटे के लिए अब साइड में रख देंगे ताकि सूजी के जो गुलाब जामुन है अंदर तक एकदम सॉफ्ट बने, ठीक है। और एक घंटे के बाद ये देखिए ये गुलाब जामुन हमारे रेडी हो चुके हैं। ये देखिए ये कितने सॉफ्ट बने हैं, आपको प्रेस करने पर ही पता चल रहा है ना कि कितने सॉफ्ट, और ये देखिए कितने सॉफ्ट है ये,
ये प्रेस करने पर ही टूट रहे हैं।
तो आप समझ सकते हो कि, कि ये कितने सॉफ्ट बने, ठीक है। अगर आप इस सारी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बनाओगे तो आपके गुलाब जामुन भी बिल्कुल ऐसे ही सॉफ्ट ही बनेंगे। तो बस अब हम इसे गार्निश कर लेते हैं। और मैं आपको ना एक बाउल में निकाल के, तो ये एक गुलाब जामुन ना मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि ये देखिए अंदर से ये कितने सॉफ्ट बने। तो ये देखिए तोड़ने पर ही कितना अच्छे से टूट रहा है, ठीक है। और ये अंदर से भी देखिए कितना अच्छे से पक चुका है, अंदर से भी एकदम सॉफ्ट और जूसी बना है। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है सूजी का गुलाब जामुन। तो आप ये रेसिपी ना जरूर ट्राई करिए, पर आपको पूरी टिप्स के साथ चलना है, तभी आपके सूजी का गुलाब जामुन अच्छे से बन पाएगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकॉन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला हर नया वीडियो सबसे पहले आपके पास आए। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट शुक्रवार को।